नमस्कार, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत है आपका न्यूज स्टेट पर। मैं हूं आपके साथ आदर्श तिवारी। नवरात्र का पावन त्योहार चल रहा है। देश भर में सुबह से ही मंदिरों में महागौरी की पूजा अर्चना हो रही है। आप कैसे करें पूजा, कैसे करें माता को प्रसन्न, इसके लिए देखिए हमारी ये रिपोर्ट।
हैं आज के दिन की। आज अष्टमी तिथि है और अष्टमी तिथि में महागौरी का पूजन किया जाता है। शास्त्र कहते हैं कि असंभव कार्य को भी संभव करना चाहते हैं तो नवरात्रों की अष्टमी के दिन महागौरी का पूजन करना चाहिए। नवरात्रों के आठवें दिन महागौरी की पूजा की जाती है। माँ की उम्र आठ वर्ष की कन्या के समान है। माँ का पूर्ण आशीर्वाद वरदान पाने के लिए दो वर्ष से दस वर्ष की कन्या का पूजन किया जाता है। देखिए, कन्याओं की संख्या एक से लेकर के नौ तक कितनी भी हो सकती है। पूजन के लिए यदि ब्राह्मण कन्या मिले तो यह श्रेष्ठ बात है, अन्यथा किसी भी कन्या का पूजन अष्टमी के दिन आप कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि अगर आपको ब्राह्मण कन्या नहीं मिली तो आप कन्या का पूजन न करें, ऐसी गलती ना करें। कन्या के रूप में माँ गौरी की पूजा करने से भक्तों के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। नवरात्रों के नौ दिनों में प्रतिदिन कन्या पूजन करने का विधान है। नवरात्रों में ही नहीं, सभी दिनों में भगवती कन्या के रूप में, कन्या के शरीर में शक्ति के रूप में निवास करती हैं। लेकिन अष्टमी के दिन इसका विशेष महत्व होता है। इसलिए भगवान शिव को प्राप्त करने के लिए मां ने कठोर तप किया, जिससे मां का शरीर काला पड़ गया। देवी की तपस्या से प्रसन्न होकर के भगवान भोलेनाथ ने उन्हें स्वीकार किया और गंगा की जल की धारा से जैसे ही देवी के शरीर पर पड़ी, मां का शरीर अत्यंत कांतिमान और गौरवर्ण हो गया। तभी से मां का एक नाम गौरी पड़ गया। महागौरी की उपासना से साधक का आज्ञा चक्र जागृत हो जाता है। मां की पूजा से विवाह के मार्ग में आ रही समस्त बाधाएं दूर हो जाती हैं और माता सीता ने भी प्रभु श्री राम को प्राप्त करने के लिए महागौरी की ही पूजा की थी। देखिए, मां का वाहन वृषभ है। पूजा में उपयोगी क्या वस्तु है जो आज के दिन आपको मां को अवश्य अर्पण करना चाहिए? मां को आज के दिन चुनरी, नारियल और दक्षिणा भेंट करने से सौभाग्य की प्राप्ति होती है। गौरी का मंत्र कौन सा है, अब इसको समझ लीजिए। आज के दिन जो जपनीय मंत्र है, जिस मंत्र का उच्चारण करने से, जप करने से मां प्रसन्न होती है और सौभाग्य का वरदान देती है, वह मंत्र है हे गौरी शंकरार्धांगी यथा तुम शंकर प्रिया तथा मा कुरु कल्याणी कांत कांता सुदुर्लभा। इस मंत्र का उच्चारण करने से आज के दिन भगवती विशेष रूप से प्रसन्न होती हैं और वह मनोवांछित फल प्रदान करती।